नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे LDC, Postal Asstt और डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो वैकेंसी आ रही है SSC के थ्रू, यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। दोस्तों काफी सवाल होते हैं तो उन सबको आज हम इस वीडियो में कवर अप करेंगे, जैसे कि इसमें पोस्टिंग कहां होती है, भर कौन कौन सकता है, सैलरी क्या होती है और इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है वो कैसा होता है। और ये दोस्तों प्रॉपर सरकारी नौकरी होती है, गवर्नमेंट जॉब है दोस्तों। तो अपने चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो वैकेंसी आएगी ये आएगी 12th Pass के लिए। आपने अगर 12th Pass की है तो आप इसको भर सकते हैं। इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगते, कोई सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्स एक्स्ट्रा नहीं चलता। तो इसमें जो फॉर्म निकलेंगे, आप फॉर्म कब से भर सकते हैं, वो भर सकते हैं 6 नवंबर 2020 से। डेट्स बड़ी ध्यान रखना दोस्तों, 6 नवंबर 2020 से 15 दिसंबर 2020 तक। दोस्तों इसको फॉर्म जल्दी से जल्दी भरना, जैसे ही फॉर्म निकलते हैं आउट होते हैं आप इसको भर देना, क्योंकि इसमें क्या होता है जो एग्जाम सेंटर की सीट्स अलॉट होती है वो फर्स्ट अटेम्प्ट फर्स्ट सर्व होती है। जो आप पहले भरेंगे उनको अपना होम स्टेट मिलता है, जो बाद में भरते हैं उनको कहीं बाहर भी मिल सकता है, तो इसीलिए आप पहले भरना है। इसमें आपको बता देता हूं जो जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट होंगे उनको सौ रुपए चार्ज करने पड़ेंगे, लेकिन जो एससी एसटी और वुमेन्स कैंडिडेट होंगे उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट निकलेंगे। इसमें और आगे चलते हुए मैं आपको बताता हूं 18 साल से 27 साल इसमें एज क्राइटेरिया मांगा जाएगा। अब दोस्तों जो मेन सवाल होता है इसमें सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है और भर कौन कौन सकते हैं। देखिए ऑल इंडिया में आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, मेल हो या फीमेल हो सब लोग भर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस होता है दोस्तों, पहले रिटर्न होता है, उसके बाद स्किल टेस्ट होता है। स्किल टेस्ट में टाइपिंग टेस्ट वगैरह होते हैं जो कि काफी ए, काफी उसको मॉडरेट समझा जा सकता है, ना इजी होते ना टफ होते। वो जो टाइपिंग करते हैं उनके लिए वो समझ सकते हैं। दोस्तों ये होता है एग्जाम पैटर्न। अब इनके जो जॉब होती है वो होती है ट्रांसफरेबल, ऑल इंडिया में कहीं भी उनका मिनिस्ट्रीज में ट्रांसफर होते रहते हैं। तो ये जो गवर्नमेंट जॉब होती है प्रॉपर। अब जैसे ही इनका नोटिफिकेशन आउट होगा वो होगा 6/11/2020 को, क्योंकि इन्होंने जो एग्जाम का calender है इसमें मेंशन कर दिया है। तो आप अपनी तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए। देखिए क्योंकि जो एग्जाम होना है वो होना है अप्रैल 2021 में, तो अभी काफी टाइम है, अभी अक्टूबर चल रहा है तो अभी काफी टाइम है। अभी से आप अपनी तैयारी रखेंगे तो आप जो SSC का रिटर्न एग्जाम होगा प्लस टू का वो आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग कोई और क्वेश्चन हो या सुझाव हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग माय वीडियोस।